हेलो गाइज, इस वीडियो में हम UPPCS के optional subject के रिगार्डिंग बात करेंगे कि ये रिमूव हुआ है कि नहीं हुआ है, क्या अपडेट चल रहा है इसके बारे में, और जो ro aro का रिजल्ट है वो कब तक आएगा, इन दोनों अपडेट के बारे में इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरा इनिशिएटिव अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। सबसे पहले मैं आपको बात बताना चाहता हूँ कि आज UPPCS की नई वेबसाइट को इस तरीके से दिख रही है, आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत है। हालांकि वेबसाइट को तो इन्होंने चेंज कर दिया है, अगर ये अपने नियम कायदे कानून को भी चेंज कर दे तो सही रहेगा, क्योंकि किसी भी उसकी प्रेस्टीज पर डिपेंड करती है और पारदर्शिता होनी बहुत ज़रूरी है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की। तो पारदर्शिता पर भी इन्होंने थोड़ा जोर देना चाहिए, बजाय थोड़ा क्या कहते हैं पब्लिसिटी करने पर। तो अब हम बात कर लेते हैं गाइड optional subject के रिगार्डिंग क्या स्टेटस है अभी की तारीख में। देखिए गाइड, इसमें जो स्टेटस कुछ दिन पहले था वही स्टेटस आज भी है। कुछ समय पहले आपने देखा होगा एक दो दिन पहले कि optional subject को रिमूव करने के रिगार्डिंग कैंपेन चला गया था, तो हमारे उत्कर्ष द्विवेदी जी और दूसरे भी कई सारे वे हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छे से कैंपेन को लीड किया था और काफ़ी अच्छे जो बड़े-बड़े पदों पर बैठे हुए उन तक आवाज़ पहुंचाने की कोशिश की थी और बहुत सारे लोग इस पर काम कर रहे हैं अपने स्तर पर। तो हमको बहुत जल्द उम्मीद भी है कि optional subject पर जो सरकार की जो मंजूरी है बस वही बाकी रह गई है, और हमें मंजूर पूरी तरीके से भरोसा भी है कि जिस तरीके से इसे प्रोस्ट जो ये कैंपेन चलाया गया था और अदर जो इसके दूसरे लोग हैं जो कैंपेन को पार्टिसिपेट कर रहे थे वो पूरी तरीके से सरकार पर दबाव बनाएंगे और इस optional, optional subject पर सरकार की मंजूरी दिला के रहेंगे। इसके रिगार्डिंग अभी हम पर यही अपडेट है, जैसे ही कोई मुझे नई अपडेट मिलेगी तो मैं तुरंत आपको बताऊंगा। अब बात करते हैं ro aro result के बारे में। देखिए guys, R O A R O result बनकर पूरी तरीके से तैयार है काफ़ी दिन से। अब रिजल्ट आने में हमें कई सारे कई बार यही खबरें मिल रही है कि इस वीक आएगा, दस दिन में आएगा, चार दिन में आएगा, पाँच दिन में आएगा। रिजल्ट पूरी तरीके से बन के तैयार है, किसी भी समय आपका रिजल्ट जारी हो सकता है। हो सकता है रिजल्ट दो अगर दो दिन में, तीन दिन में भी हो जाए और हो सकता है आपके आठ दिन में भी हो जाए। बस ये है कि आयोग के जो अध्यक्ष हैं और जो उसके कर्म मेंबर हैं वो हमारी बातों को गलत साबित करने पर तुले हुए हैं कि ये हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो बिल्कुल रॉन्ग है, वो अपनी मर्जी चला रहे हैं पूरे तरीके से। तो अब इसमें बस मैं यही कहना चाहूँगा कि रिजल्ट कभी भी आ सकता है, पूरी तरीके से बन के तैयार है, किसी भी प्रकार की कोई भी गड़बड़ी बारी बात नहीं है इसमें। लेकिन फिर भी आयोग रिजल्ट को नहीं दे रहा है, लेकिन हमें पूरा भरोसा है कि रिजल्ट इस हफ्ते में आने के पूरे पूरे चांस हैं। तो गाइज ये मेरी तरफ से आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। एक बात और मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि मेरा टेलीग्राम ग्रुप है UPSC नॉलेज ग्रुप। अगर आपको किसी भी गवर्नमेंट जॉब की latest update के बारे में हमसे जुड़ना है तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो UPSC नॉलेज ग्रुप को। तो गाइज प्लीज़ हमारे चैनल को शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमें सपोर्ट कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।